HDFC bank Bharat में एक प्राइवेट सेक्टर का काफ़ी अच्छा बैंक है। दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप HDFC bank में घर बैठे वीडियो केवाईसी के माध्यम से सिर्फ आधार कार्ड और पैन कार्ड के माध्यम से अपना सेविंग अकाउंट कैसे ओपन कर सकते हैं, इसके बारे में स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस बताऊंगा। और गाइस, जैसे ही आप इस अकाउंट को ओपनिंग करते हैं तो यहाँ पर आपको mobile banking, internet banking, debit card और चेकबुक जैसी फैसिलिटी भी दी जाती है, जिसके इस्तेमाल से आप ऑनलाइन ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। साथ ही यदि आप इस अकाउंट का इस्तेमाल अमेज़ोन, फ्लिपकार्ट पर यदि आप इस अकाउंट का इस्तेमाल करते हैं शॉपिंग करने के लिए, तो यहाँ पर आपको कई तरह की फैसिलिटी भी दी जाती है, जैसे कि आप इन प्लेटफॉर्म पर कोई भी सामान ईएमआई पर खरीद सकते हैं और कई तरह के आपको कैशबैक ऑफर भी प्रोवाइड किए जाते हैं। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करते हैं और जान लेते हैं कि कैसे आप HDFC bank में सेविंग अकाउंट ओपनिंग करेंगे। HDFC bank में सेविंग अकाउंट ओपनिंग करने के लिए आप अपने मोबाइल में कोई भी एक ब्राउज़र ओपन करेंगे और गूगल पे सर्च करेंगे HDFC bank. इसके बाद आपके सामने इस तरीके से यूज़र इंटरफेस आएगा। आप थोड़ा सा पेज को स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पर आपको सेविंग अकाउंट करके एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है, तो जस्ट आपको सेविंग अकाउंट पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप सेविंग अकाउंट पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे कुछ प्रोसेसिंग होगी। इसके बाद यहाँ पे बताया गया कि अकाउंट को ओपनिंग करने के लिए आपको आधार कार्ड और पैन कार्ड की वेरिफिकेशन करनी होगी, अपनी कुछ पर्सनल इन्फॉर्मेशन यहाँ पे डालनी होगी। इसके बाद आपको अपनी कंप्लीट वीडियो केवाईसी करनी होगी। इसके बाद आपको पैसे इस अकाउंट में ट्रांसफ़र करने होंगे और आपका अकाउंट इंस्टेंटली ओपन हो जाएगा। तो सबसे पहले हम इस अकाउंट के बारे में बता देते हैं, जो कि HDFC bank की तरफ से जीरो सेविंग अकाउंट की फैसिलिटी दी जाती है। तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा पेज को स्क्रॉल डाउन कर लेना है। जैसे ही आप पेज को स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे अभी आपको एक अकाउंट देखने को मिलता है जिसका नाम है basic saving bank deposit account. या तो आप इस अकाउंट को ओपनिंग करवा सकते हैं अपने HDFC bank में, या फिर आप यहाँ पे नीचे आपको एक और ऑप्शन देखने को मिल जाता है basic saving account, deposit account, small account. तो या फिर आप इस अकाउंट को ओपनिंग करवा सकते हैं। तो दोनों में से कोई भी एक अकाउंट आप ओपन करवा सकते हैं, आपकी चॉइस है। तो अभी हम यहाँ पे बेसिक सेविंग अकाउंट के बारे में जानने वाले हैं। तो यहाँ पे आपको नो मोर करके एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है, तो जस्ट आप नो मोर पर क्लिक कर लेंगे। जैसे ही आप नो मोर पर क्लिक करेंगे, अब यहाँ पे बताया गया है कि इस अकाउंट को ओपनिंग करने के लिए आपके पास किसी भी तरह का आपको इस अकाउंट में बैलेंस मैंडेट नहीं करना है। इसके साथ ही ये अकाउंट इंस्टेंट के इंस्टेंट आपका ओपन हो जाता है। इस अकाउंट का इस्तेमाल आप मल्टीपल पर्पज़ के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे फीचर्स की यदि बात की जाए तो यहाँ पे बताया कि आपको सेफ डिपॉजिट लॉकर और सुपर सेवर फैसिलिटी भी देखने को मिल जाती है।
इसके साथ ही यहाँ पे आपको ट्रांजेक्शन विज ईजी करके आपको फैसिलिटी देखने को मिल जाती है, जहाँ पर आपको पासबुक की फैसिलिटी भी देखने को मिल जाती है यदि आप इस अकाउंट को ओपनिंग करवाते हैं। इसके साथ ही free cash deposit branch and ATM से आप फ्री डिपॉजिट वगैरह भी कर सकते हैं। इसके साथ ही आपको एसेस मिल जाता है, आपको यहाँ पे फ्री रुपे डेबिट कार्ड भी मिल जाता है। महीने में आप चार ट्रांजेक्शन फ्री में कर सकते हैं, जैसे कि ब्रांच से, एटीएम से, एनईएफटी, आरटीएस या फिर ब्रांच या ऑनलाइन आईएमपीएस या फिर किसी भी तरीके से आप फोर ट्रांजैक्शन कर पाएंगे। इसके साथ ही थोड़ा सा पेज को थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे बताया गया है कि आपको 25 पेजेस की आपको एक आपको चेकबुक की फैसिलिटी भी देखने को मिल जाती है। यहाँ पे आपको life time free bill payment करने की सुविधा देखने को मिल जाती है, फ्री ईमेल स्टेटमेंट की सुविधा भी मिल जाती है। इसके साथ ही यहाँ पे आपको net banking, phone banking, mobile banking की फैसिलिटी भी देखने को मिल जाती है इस अकाउंट में। इसके साथ ही इस अकाउंट की मदद से आप यूटिलिटी बिल पेमेंट्स कर सकते हैं, चेक की सहायता से आप पेमेंट्स कर सकते हैं और भी कई तरह की आपको यहाँ पे आपको फैसिलिटी दी जाती है। यदि इस अकाउंट के एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में बात की रहे तो यहाँ पे जैसे आप एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे बताया गया है कि इस अकाउंट को कोई भी ओपन कर सकता है। जो फैमिली हिंदूज फैमिली अविभाजित फैमिली है तो वो भी इस अकाउंट को ओपनिंग कर सकती है। Customer should not have if existing, आप पहले से HDFC bank के कस्टमर नहीं होने चाहिए। इसके साथ ही आपको अपने अकाउंट में होल्डिंग नहीं करनी है। जो माइनर्स है जिनकी उम्र 10 साल से ज़्यादा है तो वो भी अपना अकाउंट ओपनिंग करवा सकते हैं, जहां पर उन्हें एटीएम डेबिट कार्ड भी इशू किया जाएगा। तो ये कुछ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। इसके साथ ही यहाँ पे बताया कि no initial payment is required to open a basic saving account and no average monthly balance. यहाँ पे देखने को मिल जाता है कि आपको इस अकाउंट में किसी भी तरह का मंथली एवरेज बैलेंस मैंडेट नहीं करना है और यहाँ पे कोई भी एवरेज मंथली बैलेंस मैंडेट करने की भी ज़रूरत नहीं है। इसके साथ ही यहाँ पे यदि फ़ीस एंड चार्जेस की बात की जाए तो जस्ट यहाँ पे फ़ीस एंड चार्जेस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे इस अकाउंट के कुछ फ़ीस एंड चार्जेस बताए गए हैं जो कि आपको देने होंगे। तो जस्ट यहाँ पे अभी आप चेकआउट कर सकते हैं। इसके साथ ही यहाँ पे फ़ीस एंड चार्जेस की यदि बात की जाए तो यहाँ पे आपको किसी भी तरह का बैलेंस मैंडेट नहीं करना है और किसी भी तरह का आपको यहाँ पे मेंटेनेंस चार्ज भी नहीं लिया जाएगा। चेकबुक यदि आप इशू करवाते हैं 25 पेजेस की तो स्टार्टिंग में आपको फ्री में देखने को मिल जाता है और यदि बाद में आप चेकबुक लेते हैं 25 पेजेस की तो ऐसे में आपको सौ रुपये की पेमेंट करनी होगी। यदि आप सिटीज़न हैं तो आपको सेवेंटी फाइव रुपीज़ की यहाँ पे पेमेंट करनी होगी। इसके अलावा यहाँ पे बताया कि यदि आप सौ कॉपी वगैरह का इस्तेमाल करते हैं बैंक अकाउंट को ओपनिंग करने के लिए तो यहाँ पर आपको किसी भी तरह का चार्ज नहीं देना है। और यदि आप फिजिकली कॉपी का इस्तेमाल करते हैं तो वहाँ पर आपको सौ रुपये से लेकर आपको सेवेंटी फाइव रुपीज़ तक आपको पेमेंट करनी होगी। तो कुछ अन्य चार्ज है जैसे कि पासबुक इंश्योरेंस फ्री में देखने को मिल जाता है। यदि आप डुप्लीकेट पासबुक निकलवाते हैं तो वहाँ पे आपको हंड्रेड रुपीज़ का चार्ज लगेगा। और भी कई तरह के चार्जेस हैं जिनको आपको यहाँ पे जाके पढ़ लेना है और इसका हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक प्रोवाइड कर देंगे। तो अब बात कर लेते हैं इस अकाउंट को ओपनिंग कैसे करना है। तो अकाउंट को ओपनिंग करना बेहद आसान है। तो अकाउंट को ओपनिंग करने के लिए यहाँ पर आपको ओपन नाउ पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप ओपन नाउ पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे कुछ प्रोसेसिंग होना स्टार्ट हो जाती है। तो प्रोसेसिंग होने में कुछ टाइम लगेगा, तो जस्ट आप वेट कर लेंगे। जैसे ही प्रोसेसिंग कंप्लीट हो जाती है, अब आपको यहाँ पे अपना Aadhaar card number, date of birth डाल लेना है और इसके बाद स्टार्ट नाउ पर क्लिक कर लेंगे। इसके बाद आपको मिस्टर मिसेस चुनेंगे और अपना फुल नेम यहाँ पे डालेंगे। इसके बाद गेट ओटीपी पर आपको क्लिक कर लेना है। अब आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजा जाएगा, ओटीपी को सबमिट करेंगे। यहाँ पे कुछ प्रोसेसिंग होगी। अब आपको इस अकाउंट की केवाईसी करनी होगी। तो यहाँ पे अभी आप अपनी लैंग्वेज चुनेंगे जिस भी लैंग्वेज में आप प्रेफर है और इसके बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर लेना है। अब आपको यहाँ पे आधार कार्ड नंबर यहाँ पे सबमिट कर लेना है और जो टर्म एंड कंडीशन है इस बॉक्स पर क्लिक करेंगे और इसके बाद आपको गेट ओटीपी पर क्लिक कर लेना है। तो चलिए गाइज़, अभी मैं ये इन्फॉर्मेशन यहाँ पर सबमिट कर लेता हूँ। ध्यान रखें कि आपका आधार कार्ड से लिंक मोबाइल नंबर होना चाहिए, तभी आपको एसएमएस मिलेगा और तभी आप इस अकाउंट को ओपनिंग कर पाएंगे। तो अब आपको यहाँ पे वेट करना है जब तक ओटीपी आ रहा है। ओटीपी आने के बाद आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। अब आपको यहाँ पे अपनी बेसिक्स इन्फॉर्मेशन डाल लेनी है। अपने एरिया का पिन कोड डालेंगे, अपना नाम डालेंगे, सिटी डालेंगे, कंट्री डालेंगे और अपना डेट ऑफ बर्थ डाल के आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप ये इन्फॉर्मेशन डाल के कंटिन्यू, इसके बाद आपको अपनी ब्रांच सेलेक्ट कर लेनी है। जो भी आपके आसपास नियरेस्ट ब्रांच होगी उसको यहाँ से आप सिलेक्ट कर लेंगे और इसके बाद जस्ट आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर लेना है। तो चलिए गाइज़, अभी हमने ये इन्फॉर्मेशन डाल ली है। इसके बाद आपको एम्प्लॉयमेंट टाइप डाल लेना है, जहाँ पर आपको सैलरी टाइप डाल लेना है, ऑर्गेनाइजेशन का नाम डाल लेना है, आप नेम ऑफ your employ डालेंगे, ईमेल आईडी डालेंगे, अपना एनुअल इनकम डालेंगे और आपको सोर्स ऑफ फंड कैसे मिलता है वो डालेंगे, अपना पैन कार्ड नंबर डालेंगे। यहाँ पे जो टर्म एंड कंडीशन है इस पर क्लिक करके सभी को ओके करेंगे और इसके बाद जस्ट आपको प्रोसीड पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप प्रोसीड पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे फिर से कुछ प्रोसेसिंग होगी। अब यहाँ पे आपको कई तरह के अकाउंट्स देखने को मिल जाते हैं। तो अब आप अपने हिसाब से कोई भी एक अकाउंट चुन सकते हैं जो कि आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से सही बैठता है। तो यहाँ पे अभी हमने रेगुलर सेविंग अकाउंट चुना है। इसके साथ ही यहाँ पे आपको सिंगल या मैरिटल स्टेटस चुन लेना है और इसके बाद फादर नेम, मदर्स नेम डालेंगे और इसके बाद आपको रीजनेसल डाल लेना है, रिलेशन डालेंगे, नॉमिनी का नाम डालेंगे, नॉमिनी की डेट ऑफ बर्थ डालेंगे, नॉमिनी का एड्रेस डालेंगे। तो ये इन्फॉर्मेशन है जिनको आपको सही से डाल लेना है। सिटी डालेंगे आप अपने आसपास और इसके बाद आपको जस्ट नीचे आपको ये इन्फॉर्मेशन डालने के बाद आपको आपको कंट्री डाल लेना है, स्टेट डाल लेना है, सिटी डालेंगे। यहाँ पे कुछ टर्म एंड कंडीशन है तो आप इनको एक्सेप्टेड पर क्लिक करेंगे और नीचे ये सब इन्फॉर्मेशन पर क्लिक करने के बाद आप कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। अब आपको अपने एक फ़ोटो यहाँ पर अपलोड करना होगा, तो यहाँ पे प्लस जो आइकन है जस्ट आप इस पर क्लिक करके अपने मोबाइल से अपनी एक फ़ोटो को कैप्चर कर लेंगे और यहाँ पे एक फ़ोटो को अपलोड कर देना है। तो चलिए गाइस, अभी हम यहाँ पे अपना एक फ़ोटो अपलोड कर देते हैं। तो जस्ट यहाँ पे आप अपने हिसाब से चुन लेंगे और इसके बाद अपलोड एंड अप्लाई पर क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पे रेशो भी बताया गया है, चार एम बी से कम का आपका फ़ोटो होना चाहिए, J P G, P N G, P D F format में आप इसको अपलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे अपलोड एंड अप्लाई पर आपको क्लिक कर लेना है। इसके बाद आपको debit card, cheque book, loan offer, reference banking and any more offer देखने को मिल जाते हैं। इन सभी पर टिक बॉक्स पर क्लिक करेंगे, I agree पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पे फिर से कुछ प्रोसेसिंग होगी। अब यहाँ पे आपको account number, customer ID, IFSC code मिल जाता है और आपको यहाँ पे कंग्रेचुलेसन का भी मैसेज देखने को मिल जाता है। अब ये आपका बेसिक सेविंग अकाउंट है, तो अब आपको इस अकाउंट को एक्टिवेट करना होगा। एक्टिवेट करने के लिए अब आपको इस अकाउंट की फुल केवाईसी करनी पड़ेगी। तो केवाईसी यदि आप कर लेते हैं इस अकाउंट की तो फिर आप इस अकाउंट को लाइफ टाइम के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे स्टार्ट वीडियो केवाईसी पर आप जस्ट क्लिक करेंगे और वीडियो केवाईसी करने के लिए आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए, पैन कार्ड होना चाहिए और यहाँ पे टाइमिंग बताया दस बजे से लेकर रात के नौ बजे तक आप केवाईसी कर सकते हैं। तो हमारी बात माने तो आप सुबह के नौ बजे से लेकर शाम के छः बजे तक आप केवाईसी के लिए टाइमिंग अच्छा बेस्ट माना जाता है। तो यहाँ पे आप अपने अकाउंट की केवाईसी कर सकते हैं। अकाउंट की केवाईसी करने के लिए स्टार्ट वीडियो केवाईसी पर क्लिक करेंगे। इसके बाद HDFC bank की तरफ से एक एग्जीक्यूटिव आपसे जुड़ जाएगा और इसके बाद आपकी कुछ डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई किया जाएगा और जैसे ही आपके अकाउंट की वेरिफिकेशन हो जाती है इसके बाद आपको सभी इन्फॉर्मेशन दे दी जाती है और इसके बाद आपको डेबिट कार्ड और चेकबुक बाय पोस्ट आपके घर पर डिलीवर करवा दिया जाता है। तो I hope guys आज की वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहे तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाए।